आज की रेसिपी है दही तड़का या जिसे dahi fry भी बोला जाता है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें प्याज को बारीक कट कर लेना है। एक या दो हरी मिर्च ऐड करेंगे, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। धनिया की पत्ती है और दही लिया है मैंने एक कप के करीब। सबसे पहले पैन में हम सरसों का तेल ऐड कर रहे हैं, टू tbsp जितना। आप तेल कम खाते हो तो थोड़ा कम ऐड कर सकते हो। तेल अपना अच्छे से गर्म हो चुका है तो उसमें ऐड करेंगे वन फोर टीस्पून जितनी हींग। हींग अच्छे से तड़क गई तो हाफ टी स्पून जितना जीरा, हाफ टी स्पून राई के दाने, सरसों। इन्हें हमें अच्छे से तड़कना देना है। गैस का फ्लेम आपको लो से मीडियम रखना है। ये अपना अच्छे से तड़क चुके हैं तो अब इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च जले नहीं है, आपको ध्यान रखना है, मीडियम हो तब तक ही इसे फ्राई कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज को हमें गोल्डन सुनहरा होने देना है। अब इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जितनी हल्दी पाउडर, टू tbsp जितनी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहो तो कम भी डाल सकते हो, मेरे अकॉर्डिंग डाला है। हाफ टी स्पून जितना धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है, जिससे अपने ऊपर से जो भी सूखे मसाले डाले हैं वो जले नहीं। आवश्यकता अनुसार आप इसमें दो से तीन स्पून जितना पानी डालें, जिससे मसाले अपने जलेंगे नहीं। ये अपना बैटर एकदम रेडी है। तो अब इसमें ऐड करेंगे दही। गैस का फ्लेम आपको या तो बंद कर लेना है या एकदम लो कर देना है, क्योंकि आप गैस का फ्लेम फास्ट होगा तो उसमें उबाल आ गया तो दही फट जाएगा। आपको लगातार इसे चलाते रहना है। दही तड़का या dahi fry बन के अपना एकदम रेडी है। तो दोस्तों, कैसी लगी मेरी ये दही तड़का की रेसिपी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही खाने में बहुत ही स्वादिष्ट रहती है। अब इसे हम गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ। मिलता हूँ आपको नई और बढ़िया सी रेसिपी लेके, तब तक के लिए बाय बाय।